दिखने लगा है वहां आतंकियों की भरती लगभग बंद हो चुकी है और लोकल सपोर्ट भी कम है आतंकियों के शर्वनास के बाद शांती का आरंब हो चुका है इसकी एक तस्वीर आज पूरे देश को देखनी चाहिए दक्षिनी कश्मीर के शोपया में एक मंदिर की ये त तस्वीर है जहां 35 साल बाद पहली बार हवन और पूजा का आयो जन किया गया तो है कश्मीर में आतंकियों के देशत के वज़े से ये मंदिर 35 साल से बन था एक तरफ नए कश्मीर में शांते के साथ हवन हो रहा है तो दूसी तरफ जम्मू के जंगलों में आतंकियों की त चार दिन में चार हमले चम्मू में लगातार हो रहे आतंकी हमलों से लोगों का खून खौल उठा है हर तरफ अब आतंक के दहन की आवाज गूज रही है बीते चार दिनों में जम्मू कश्मीर में अलगलग जगों पर आतंकी हमले हुए सुरक्षबल एक एक कर आतंकीों को ढूट कर उन्हें कबर में दफन कर रही है लेकिन जम्मू के जंगलों में छिपे आतंकीों के मनसुवे इन ही हमलों तक नहीं रुके हैं वो किसी बड़े मकसद से पाकिस्तान की तरफ से धाखिल हुए हैं इस बीच 11 जून की रात चेक पोस्ट पर हमला करने वाले चार संदिक्द आतंक्यों के स्कैच जारी किये गए हैं आशंक का जताई जा रही है कि ये आतंकी भद्रवा, ठात्री, गंदोह के उपरी इलाकों में हो सकते हैं जिनकी तलाश में पूरे डोड़ा में सेना सर्च ओपरेशन चला रही है जम्मू कश्मीर में आतंक के ताबूत में आखरी कील का पूरा प्रबंध हो चुका है और ये देखकर पाकिस्तान बौक राया हुआ है जिस तरह से आतंक का जहर खत्म होने लगा इसलिए पाकिस्तान ने आतंकियों को नया टार्गेट देदिया जैश, लशकर और अलबद्र ने भारतिय नाम के साथ छोटे संगठन खड़े किये जो LU3 के नाम से कांग कर रहे हैं कश्मीर फ्रीडम फाइटर, कश्मीर टाइगर्स जैसे आतंकी संगठन ध्यान भटकाने के लिए अलग-अलग नामों से हमले कर रहे हैं लेकिन ये जैश, लशकर और अलबद्र की ही साजुश है वो तो मरेंगे, उनका कोई आगे पीछे नहीं है उनके बाल बच्चों को छोड़के, वो है भी की नहीं हमें पता नहीं है जलों से उठा के ला रहे हैं, किसको ला रहे हैं यहां कई लोग जो उनको सपोर्ट करने के लिए बीच मिच में कोशिश कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा पस्ता हैं, क्योंकि उनके घरबाले, उनका स्टेक यहां पर उनकी जमीन है, उनकी जायदाद है, उनकी बच्चे है तो वो इसमें देश के बुरुध अगर कोई इस तरीके से काम करेगा, बहुत ज़्यादा नुशामत है सूत्रों के मताबिक पाकिस्तानी खूफिया एजेंसी आईएसाई का फालकन पैन जम्मू कश्मीर को दहलाने की बहुत बड़ी साज़िश है लश्कर-े-तयबा और जैश-े-महम्मद के पचास आतंकियों को मिलाकर एक ग्रुप तयार किया गया है इन्हें जंगल वार्फेयर के लिए पूरी तरह से ट्रेन किया गया है स्नाइपर हमला, हमले के बाद जंगल में छिपना और खात लगा कर हमला करने के लिए इन्हें ट्रेनिंग जी गई है पासनद जब सारे पासिस की बर्ख पिघल जाती है तो ऐसे समय में इन्फिल्ट्रेशन और तमाब तरीके के जो उनके सपोर्ट है अमनीशन और जो एकस्प्लोसियर उसको आसानी से इन्फिल्ट्रेट किया जा सकता है तो सारे पासिस खलोगे हैं और पाकिस्तान में जो ट्रेनिंग कैम में जो आतंकवादी ट्रेन हो रहा है इस समय वो मौके की तलास बढ़ाते हैं इन्फिल्ट्रेट करके हिंदोस्तान के इलाके में घुसके आतंकवादी घटनाओ को अंजाम दे यही नहीं खबर ये भी है कि ये फालकन फिफ्टी ग्रूप अब जम्मू कश्मीर विधानसबा चुनाओ को अपना निशाना बना सकता है इन आतंकियों को जम्मू में रह रहे अंडर ग्राउंड वरकर मदद कर रहे हैं और उन्होंने इन्हें आस्रा भी दिया है लेकिन अब जब आईसाई के फालकन फिफ्टी ग्रूप के सारे इंपूर्ट सुरक्षय एजेंसियों को मिल चुके हैं तब इनके अंतका खाका भी तयार हो चुका है सुरक्षय बल और सेना भी तयार है इन आतंकियों के सीने में बारूत भरने के लिए चुरिया आगे बढ़ते हैं लगनों के अकबर नगर में अवेद निर्मान के खिलाफ बुल्डोजर एक्शन चौथे दिन भी जारी और इस अभ्यान में कोल 312 अवेद निर्मान किराए गई है लगनों के अकबर नगर में मुसल्मानों के घर पर बुल्डोजर चुला दिया गया क्या संग परिवार मुसल्मानों से बदला ले रहा है ओवेश्व के इस पोस्ट से लगता है कि उनका क्याना है कि लखनों के अकबर पुर में मुसलिमों के घरों को द्वस किया जा रहा है लिकने इसकी सच्चाई कुछ और है देखे रिपोर्ट अतिक्रमन पर बुल्डोजर चला तो क्यों भड़ा गए ओवेश्व क्या लखनों के अकबर पुर में सिर्फ मुसल्मानों के घर पर चला प्रशासन का बुल्डोजर आखिर क्या है असुदुद्दिन ओवेश्व का दावा और इस दावे की पीछे कितने सच्चाई है यह आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको लेकर चलते हैं यूपी की राजधानी लखनों का अकबर पुर इलाका जहां तीन दिन से प्रशासन का बुल्डोजर चल रहा है लखनों के अखबर पुर में कुकरेल नदी पर अवैद खब्जे के बाद बने घरों को खाली करके तोड़ा जा रहा है और ये सब हो रहा है सुप्रीम कोर्ट के आदेश से यहां एक दो नहीं करीब 1100 घर और कई शौपिंग कॉम्पलेक्स को थ्ष्ट करके उसे सम्तल किया जा रहा है ये देखकर असदुद्दिन ओवैसी ने योगी सरकार पर बड़ा हमला बोला और कहा कि चुनाओ खत्म होते ही मुसल्मानों को टार्गिट किया जाने लगा पहले आप AI MIM चीफ असदुद्दिन ओवैसी का घुसा देखिए जो उन्होंने बुल्डोजर एक्शन के खिलाफ लिखा है ओवैसी ने सोशल मीडिया पर लिखा चुनाओ की नतीजों के बाद मुल्क के कई हिस्सों में मुसल्मानों पर हमले बढ़ रहे हैं उत्तरपदेश में दो मौलानाओं का कतल कर दिया गया लखनौ में अकबर नगर में मुसल्मानों के घर पर बुल्डोजर चला दिया गया क्या संग परिवार मुसल्मानों से बदला ले रहा है असद उद्दीन ओवैसी ने तावा किया कि लखनों के अकबरपुर में मुसल्मानों के घर पर बुल्डोजर चलाए गए लेकिन ओवैसी के पयान का सच क्या है ये भी देखने की ज़रूरत है लखनो विकास प्राधिकरण ने अकबर नगर में अतिक्रमन करने वाले लोगों के लिस्ट का पोस्टर लगाया है इसमें 1100 से जादा लोगों के नाम है हलांकि ये मुसलिम बहूल आबादी है लेकिन यहां सैकड़ों के संख्या में हिंदू भी हैं जिन्होंने कुकरेल रिवर फ्रेंट पर अतिक्रमन किया है मुसल्मानों पर जुल्म की बात करते ओवैसी ये भूल गये कि जिन लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं उन्हें बिना आसरे के छोड़ा नहीं जा रहा अतिक्रमन ध्वस्त करने से पहले लोगों के लिए यहां विशेश कैंप लगाया गया है जहां उन्हें प्रधानमंत्री आवाज के नए घर भी दिये जा रहे हैं वैसी नफरत की बात करते हैं और इसी नाते इस चुनाओं में वैसी को जनता ने खारिच किया है रही बात अक्बर नगर की तो निश्चित रूप से वो नाले पा अबैद कभजा करके लोगों ने घर बनाया था सरकार ने उनको विस्थापित करने से पहले उनको मकान दिया है उनके निवास का विवस्तित प्रबंध किया है और फिर अबैद कबचा हटाया जा रहा है हाला कि सवाल ये भी उठ रहे हैं कि चुनाओ खत्म होती ही अकबरपुर में बुल्डोजर क्यों चला सवाल ये भी है कि लखनो जैसे शहर में इतनी बड़ी बस्ती और दुकाने कैसे बन गई और किसी ने उन्हें रोका क्यों नहीं इस पर बीजेपी का आरोप है कि साल 2012 में कुक्रेल नदी के दोनों तरफ अवैद बस्ती बसाने का काम शुरू हुआ जब यूपी में अखलेश यादो की सरकार थी उस वक्त भू माफिया ने रसूख और साट गांट से नदी के दोनों तरफ अवैद बस्ती बसा दी बस्ती जब पूरी तरह बनी तो वहाँ शौपिंग कॉम्पलेक्स बन गए जो आज में पता चला कि यहां के 73 खबजेदार करोड़ पती हैं और 300 घरों को किराय पर दिया गया है जबकि सरकारी आदेश के मताबिक यहां ना तो रिहाईशी निर्मान की इजासत है और ना ही व्यवसाइक निर्मान की योगी सरकार में कुक्रैल नदी के इलाके में रिवर फ्रंट का प्रपोजल पास हुआ लेकिन अतिक्रमन को हटाने की कारवाई काल लोगों ने विरोध शुरू कर दिया हंगामा भी हुआ ये मामला इलहाबाद हाई कोर्ट भी गया उसके बाद सुप्रिम कूर्ट ने अतिक्रमन वाली जगे को खाली करने का आदेश जारी किया और इसके बाद से ही यहां प्रशासन पुरी तैयारी के साथ पहुँचा और बुल्डोजर गारवाई शुरू की गई गांधी की दो नाओं की सवारी करने वाले राहूल गांधी कनफ्यूज हो चुके हैं राहूल गांधी दुविदा में है कि राय बरेली और वाईनाड को लेकर कि आकिर दोनों लोगसभा सीट में से किसका चुनाव किया जाए दरसल 2019 के चुनाव में भी राहूल गांधी दो सीटों पर चुनाव लड़े जिसमें से अमिठ्वी की सीट पर उनके हार हो गई तब वाईनाड के रास्ते वो लोगसभा पहुंचे लेकिन इस बार राहूल गांधी राय बरेली और वाईनाड दोनों जगा चुनाव जीच चुके हैं अब उनके लिए दोविधास बात की है आखिर वो गांधी परिवार के परंबरागत सीट राय बर्ली को चुनेंगे या फिर 2019 में जहां की जुनता ने उन्हें सांसत बनाया उसका चुनाव करेंगे राहूल गांधी के इसी कन्फ्यूजन का सॉल्यूशन आपको इस रिपोर्ट्स में दिखाते हैं देखिए लोगसभा चुनाव की सबसे चर्चित दो सीट जहां से राहूल गांधी चुनाव लड़े और दोनों सीट पर राहूल गांधी की जवरदस्त जीत हुई अब सबसे बड़ा सवाल है राहूल गांधी इन दोनों सीटों में से किसे चुनते हैं क्या राहूल गांधी राइबरेली की खातिर वाइनाट से दूरी बना लेंगे या फिर वाइनाड के लिए गांधी परिवार की सीट से इस्तीफा दे देंगे फिलहाल इस सवाल का जवाब राहुल गांधी के पास भी नहीं है क्योंकि पहले राइबरेली की जनता का अभार जताने के लिए उनका राइबरेली जाना और फिर एक दिन बाद वाइनाड की जनता के सामने अपनी बात रखना जिसमें उन्होंने कहा वो कन्फूज हैं I have a dilemma in front of me The question is, will I be member of parliament of वाइनाड or will I be member of parliament of राइबरेली I have a dilemma in front of me The question is, will I be member of parliament of वाइनाड or will I be member of parliament of राइबरेली हालाकि सूत्रों से जो सबसे बड़ी खबर है वो ये कि यूपी की राइबरेली और केरल की वाइनाड लोग सभासीट से जीत दर्ज करने वाले राहुल गांधी अपने पास राइबरेली सीट ही रखेंगे वो केरल की वाइनाड सीट छोड़ देंगे वही अटकलें लगाई जा रही थी कि प्रियंगा गांधी वाइनाड सीट से उपचुनाव लड़ सकती है लेकिन अब तक वो वाइनाड जाने के लिए इच्छुक नहीं है लेकिन अगर राइबरेली और वाइनाड की बात करें तो दोनों सीट गांधी परिवार के लिए जरूरी है वाइनाड सीट कॉंग्रेस का गड़ है 2019 में वाइनाड से जीत कर राहूल गांधी सांसत बने थी तो राय बरेली में गांधी परिवार का तब दबा है यहां लगातार गांधी परिवार के सदस्य की जीत होती रही है 2024 में भी वाइनाट की जनता ने राहूल का साथ दिया तो वही राय बरेली में भी आखरी वक्त में नमांकन के बाबजोद जीत मिली वाइनाट में राहुल गांधी ने अपने प्रतिद्वन्दी को करीब 3,64,000 वोटों से हराया तो राय बरेली में राहुल ने अपने प्रतिद्वन्दी को 3,90,000 वोटों से हराया यानि राहुल गांधी का साथ वाइनाट की जनता ने दो दो बार दिया बावजूद इसके वो वाइनाट सीट छोड़ने की जुगत में हैं ऐसा इसलिए क्योंकि राहुल गांधी अपने परिवार की परमपरागत सीट नहीं छोड़ना चाहते Bureau Report News at E